नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका स्वागत है। तो 3 मार्च 2023 देखेंगे इसमें इवनिंग और MORNING SHIFT exam analysis के बारे में, तो पूरा वीडियो अंत तक देखते रहिए। अगर आपको इस बार Ugc net exam की कम समय में सबसे बेस्ट तैयारी करनी है और पहली बार में एग्जाम क्वालिफाई करना है तो हमने लॉन्च किया है इंडिया का सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज पीडीएफ, जिसमें आपको मिलेंगे 5000 एमसीक्यूज जो कि बेस्ड है न्यू पैटर्न के ऊपर। तो PAPER 1 के टेस्ट सीरीज की कॉस्ट है ओनली 99 रुपीज़। पूरा पीडीएफ आपके व्हाट्सएप पे आएगा। PAPER 2 के ये सब्जेक्ट लिखे हैं, इनकी कॉस्ट है 99 रुपीज़। इसमें आपको fully updated complete test series आपके व्हाट्सएप पे दी जाएगी। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप करिए। आपको लिखना है 99 रुपीज़, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
है सबसे पहले देखिए मॉर्निंग इवनिंग शिफ्ट का, ठीक है। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में देखिए लर्निंग मेथड्स, टीचिंग स्टाइल स्वयं आया था, वही इवनिंग में teaching method C B C S A I C T E से क्वेश्चन था, ठीक है। और रिसर्च एप्टीट्यूड में देखिए सैम्पलिंग एरर, रिसर्च टाइप्स और मेथड्स था, और इवनिंग में रिसर्च एप्टीट्यूड में टाइप्स, रिसर्च मेथड्स और स्टेप्स ऑफ रिसर्च था। कॉम्प्रिहेंशन देखिए दोनों ही मॉर्निंग इवनिंग में दोनों में ही ईजी लेवल था। सो यूनिट 4 की बात करते हैं कम्युनिकेशन की, तो कम्युनिकेशन बैरियर और टाइप्स था, और इवनिंग में भी कम्युनिकेशन बैरियर और साथ में सीक्वेंस ऑफ कम्युनिकेशन था, एक क्वेश्चन था सीक्वेंस वाला। यूनिट 5 में देखिए मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड में देखिए percentage average ratio, percentage average number series का था। वही इवनिंग शिफ्ट में देखिए profit and loss number series और एवरेज का क्वेश्चन था मैथ्स और रीजनिंग में। यूनिट 6 की बात करें तो पूर्ववत और फैलिसी का क्वेश्चन था। वही देखिए लॉजिकल रीजनिंग यूनिट 6 में अनुमान, शीर्षावत और प्रमाण से क्वेश्चन था। तो बात करते हैं यहाँ पे यूनिट 7 की, तो मॉडरेट लेवल था मॉर्निंग और इवनिंग दोनों शिफ्ट में, यानी कि क्वेश्चन ना ज़्यादा आसान थे ना ज़्यादा मुश्किल थे। यूनिट नंबर 8 की बात करें आईसीटी की, यानी कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की, तो ईमेल, यूआरएल फॉर्मेट का क्वेश्चन था। और आईसीटी में देखिए इवनिंग में तो ये कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन थे और आईपी एड्रेस वगैरह क्वेश्चन थे, ठीक है, ऐसे करके। सो देखिए यूनिट 9 में Kyoto protocol, M D G S, S D G, इनकी millennium development goal, sustainable development goal Kyoto protocol से था। और पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट इवनिंग में पैरासाइट डिसीज और पेरिस एग्रीमेंट के क्वेश्चन थे। और हायर एजुकेशन सिस्टम में देखिए फर्स्ट यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, ये क्वेश्चन था। और इवनिंग में देखिए ऑटोनॉमस कॉलेज या यूनिवर्सिटी सिचुएटेड, ठीक, कि कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, जैसे जे एन यू कहाँ पे है, है ना, ऐसे करके वो चीज़ें। तो देखिए वो तो टॉपिक हमने डिस्कस की। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन के ऊपर। तो MORNING SHIFT में देखिए क्वेश्चन था, ये देखिए सीरीज़ है क्वेश्चन की, 7 8 9 10 12 14 16 18 22 24 28। देखिए इससे थोड़ी सी सीरीज़ आगे पीछे हो सकती है, लेकिन इस हिसाब की सीरीज़ थी। तो यहाँ पे आप देखिए सीरीज़ कैसे बनी है। आप देखिए जैसे यहाँ पे ठीक है, इसका राइट आंसर थर्टी फोर था। तो उसका देखिए यहाँ पे स्टूडेंट ने, देखिए यहाँ पे क्या था कि आप इसका देख सकते हैं, इसे आप देखिए यहाँ पे सीरीज चल रही है two three five seven eleven thirteen, ठीक है। इसमें क्या है, सब में फाइव फाइव प्लस करना था। टू में फाइव प्लस किया सेवन, थ्री में फाइव प्लस किया एट, फाइव में फाइव प्लस किया टेन, सेवन में फाइव प्लस किया twelve, eleven plus five sixteen, thirteen plus five eighteen, seventeen plus five twenty two, nineteen plus five twenty four, ठीक है। यहाँ पे देखिए गैप क्या है, देखिए टू के बाद थ्री आ गया, फिर आप यहाँ पे दो दो का गैप, बीच में चार चार के गैप है, ठीक है। सेवनटीन, फिर नाइनटी प्लस फाइव ट्वेंटी फोर, फिर two twenty three plus five twenty eight आ गया है ना, ऐसे करके। ट्वेंटी एट के आगे क्या था, देखिए यहाँ पे क्या था नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री। अब देखिए ट्वेंटी थ्री से सीधे ही यहाँ पे ट्वेंटी नाइन आ गया। अगर इसमें पच्चीस की बात करते हैं, ट्वेंटी फाइव की, है ना, तो वहाँ पे तीस आता, ठीक है। तो उसके में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर फोर का गैप आ गया ट्वेंटी फोर के बाद, इनकी सीधे ही ट्वेंटी नाइन आ गया। तो ट्वेंटी नाइन में फाइव प्लस किया तो थर्टी फोर आ गया, ठीक है। यानी कि ट्वेंटी थ्री के बाद सीधे ही ट्वेंटी नाइन आ गया। अगर हम बीच में इसको हिडन मान लें तो सीधे यहाँ पे फोर का गैप है, ठीक है। तो आप इसे देख सकते हैं ट्वेंटी फोर जो था, सॉरी थर्टी फोर जो था, इसका आंसर था ऑप्शन में भी था। आपका चेक करना है कि जो भी ऑप्शन में है उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर उसका लगा देना है। जैसे आपकी सीरीज़ बन रही है उसका ऑप्शन है तो आप उसे क्लिक कर दीजिए। So M D G millennium development goal क्या है, देखिए ये दो हज़ार पंद्रह के गोल हैं, ठीक है। अब देखिए millennium development goal are eight goals, ये एट गोल हैं that U N members had agreed to try to achieve by year 2015, की 2015 तक इन सब आठ गोल्स को जो है वो अचीव करना है यूएन मेंबर्स को, इनके यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स को। सो देखिए एक ऐसी सीरीज थी one nine six four eight one seven two eight one one two, इसका राइट आंसर था टू। देखिए कैसे, देखिए यहाँ पे लिखा ना वन नाइन सिक्स फोर एट को, देखिए आपस में मल्टीप्लाई है सारी, ठीक है, ये आपस में मल्टीप्लाई है, ठीक है, ये चीज़। उसके बाद देखिए जब हम यहाँ पे वन वन टू को करते हैं, हमने वन को वन से किया और टू को किया तो इसका आ गया टू, वन वन सा वन, ठीक है, और टू के साथ किया तो टू आ गया। तो ये इसका आंसर था, ऐसी सीरीज थी। So Kyoto protocol and Paris agreement, ये क्वेश्चन था। देखिए Paris agreement was an agreement with the United Nation framework convention on climate change, यानी कि देखिए जो पेरिस एग्रीमेंट था वो कौन सा एग्रीमेंट था, जो U N F C C यानी कि United Nation framework convention on climate change के ऊपर किया गया। यानी कि पेरिस एग्रीमेंट किसके ऊपर था, क्लाइमेट चेंज के ऊपर, ठीक है। Dealing with the green house gas emission mitigation. अब देखिए जो ग्रीन हाउस की जो गैसेस हैं, ठीक है, जो निकलती हैं उसको मिटिगेशन करना यानी कि उसका बचाव करना। मिटिगेशन होता है रोकथाम, ठीक है, वो चीज़। The Kyoto Protocol is a treaty that commits state party to reduce greenhouse gas emission based on scientific consensus. अब देखिए जो पेरिस एग्रीमेंट है वो U N F C C C है, ये डील किससे करता है? Green house gas emission mitigation से, उसकी रोकथाम रोकथाम के लिए। और जो क्योटो प्रोटोकॉल है ये एक ट्रीटी है, ठीक है, एग्रीमेंट अलग है, ट्रीटी अलग है। ट्रीटी होती है संधि, ठीक है, एग्रीमेंट वो चीज़ है, ठीक है, एग्रीमेंट अलग है। देखिए बात दोनों में एक तकरीबन एक सी होती है, लेकिन वो ट्रीटी है, वो एग्रीमेंट है, ठीक है। सो, यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल क्या कहता है कि जो ग्रीन हाउस जो गैसेस हैं उसे रिड्यूस करना है स्टेट पार्टी के द्वारा, ठीक है, ये चीज़। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, what is fallacy. अब देखिए फैलेसी क्या है। फैलेसी होती है एक प्रकार की गलती या एक प्रकार का भ्रम। A fallacy is a kind of error in a reasoning. The vast majority of the commonly identified fallacies involve argument, although some involve only explanation or definitions of or other products of reasoning. Sometimes the term fallacy is used even more broadly to indicate any false belief and cause of a false belief. So देखिए भ्रम क्या है, इनकी फैलेसी क्या है, एक प्रकार की गलती है, एक प्रकार का एरर है, एरर है, एक प्रकार की त्रुटि है। सो देखिए आमतौर पे क्या होता है कि जो फैलेसी होती है उसमें क्या है कि बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं, जैसे कि देखिए कि स्पष्टीकरण जिसे हम कहते हैं कि जैसे आर्गूमेंट उसमें होते हैं, है ना, आर्गूमेंट्स होते हैं, उसमें एक्सप्लेनेशन है, उसमें डेफिनेशंस हैं, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं, ठीक है। अब देखिए <clears throat> उसमें से यानी कि देखिए फैलेसी में से क्या है कि एक व्यापक रूप से यानी कि एक व्यापक व्यापक यानी कि बड़े स्तर पे अगर हम देखें तो ब्रॉडली तरीके से देखें तो उसमें क्या चीज़ झूठ है उसे देखना है। यानी कि देखिए अगर आपके पास कोई परिभाषा है, कोई आर्गूमेंट है, कुछ एक्सप्लेनेशन है, कोई चीज़ है, लेकिन उसमें गलती क्या है वो पहचानना वो क्या है, फैलेसी। सो इवनिंग शिफ्ट की बात करें, देखिए पूर्ववत शेषवत का क्वेश्चन था। देखिए क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं इवनिंग में, मॉर्निंग में, इनकी कुल मिला के ये क्वेश्चन थे। ए पूर्ववत inference is that in which we infer the unperceived effect from a perceived cause. यानी कि देखिए एक पूर्ववत अनुमान वह है जिसमें हम कथित कारण से अप्रत्याशित प्रभाव का अनुमान लगाते हैं, ठीक है। यानी कि पूर्ववत क्या है कि हम क्या करते हैं कि एक कथित कारण से, ठीक है, we infer the unperceived effect from a perceived cost. अब देखिए जो हमारे पास कारण है उससे हम एक पूर्ववत का देखिए मतलब होता है कि जो चीज़ बीत चुकी है हमारे पास देखिए एक कथन, जैसे आप न्यूज़पेपर में कोई खबर पढ़ते हैं, है ना, कोई न्यूज़ पढ़ते हैं, तो वहाँ पे जो चीज़ है, मान लीजिए आपने कोई चीज़ पढ़ी, इंसिडेंट पढ़ लिया कुछ भी आपने, है ना, तो वो कैसे हुआ होगा आपको पता नहीं कैसे हुआ, लेकिन आप उसका अनुमान लगाते हैं, वो चीज़ वो होती है पूर्ववत। एक ससवत यानी कि a शेषावत inference is that in which we infer the perceive cause from a perceive effect, यानी कि एक शेषावत अनुमान वह है जिसमें कथित प्रभाव से अप्रत्याशित कारण का अनुमान लगाते हैं। देखिए पहले में कथित कारण था, फिर अप्रत्याशित प्रभाव था, लेकिन दूसरे में क्या है, कथित प्रभाव है और अप्रत्याशित कारण है। यानी कि शेषावत क्या है कि जो चीज़ जो इफेक्ट हुई है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कोरोना वायरस था, है ना, उसका प्रभाव फैल गया सभी जगह पे, हमने देखा कि इसका क्या कारण था, अप्रत्याशित कारण क्या था, ठीक है, उसको उसका अनुमान लगाते हैं कि कैसा हुआ होगा, इनकी जो चीज़ है, जो हमारे पास रिजल्ट है वो कैसा हुआ था पहले, वो चीज़। So what is the 2030 target for GHG green house gases, ठीक है, green house gases reduction strategy 2030 तक देखिए क्या टारगेट है, कितने परसेंट का टारगेट है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस है उसका रिडक्शन किया जाए, ठीक है। सो देखिए at least 40% cut in green house gas emission, ठीक है, at least 32% share of renewable energy, search for available translation of the preceding linked, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 40% है मेन, आप उसे याद रखिए कि 40% जो है ग्रीन हाउस जो गैसेस है उसका रिडक्शन करना है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट यूनिवर्सिटी इन इंडिया, अब देखिए आपको मैं बता दूं कि जो इंडिया की सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी वो थी नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है। ये कब बनी थी, ठीक है, the university was establish in the fifth century and lasted till the thirteen century. यानी देखिए ये फिफ्थ सेंचुरी में बनी थी, पाँचवीं शताब्दी में बनी थी और तेरहवीं शताब्दी तक चली थी। तो नालंदा विश्व की, सॉरी, इंडिया की पहली यूनिवर्सिटी थी, ठीक है। लेकिन अगर आप कोई चीज़ देखते हैं तो वहाँ पे क्या है, आपको बताया जाता है कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा जो है, अगर आप गूगल करते हैं, कहीं पे जाते हैं तो आपको पता चलता है कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा जो है वो पहली यूनिवर्सिटी थी। लेकिन देखिए नालंदा जो है वो पहली यूनिवर्सिटी थी जो फिफ्थ सेंचुरी में बनी थी। लेकिन अगर हम आज की यूनिवर्सिटी की बात करें तो उसमें सबसे पहले आता है नाम यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा का। ये कब बनी थी? ये बनी थी 24 जनवरी अट्ठारह सौ सत्तावन को, 24 जनवरी 1857 को, ठीक है। ये वेस्टर्न स्टाइल में बनी थी, ठीक है। कलकत्ता यूनिवर्सिटी जो है वो बनी थी वेस्टर्न स्टाइल में है, ये है कोलकाता वेस्ट बंगाल में। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> आता ये है, देखिए पहली से नालंदा, लेकिन सर्च करने में आता है कलकत्ता। लेकिन यहाँ पे देखिए 10 यूनिवर्सिटी के नाम है जिसमें कलकत्ता तीसरे नंबर पे है। अकॉर्डिंग टू अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए सीनेट ऑफ श्रीरामपुर कॉलेज यूनिवर्सिटी, ठीक है, 1818 में बनी थी, ये थी श्रीरामपुर में। और आईआईटी रुड़की उसके बाद बनी 1847 में, फिर बनी यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता 1857 में, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग वैसे अगर हम चले तो नालंदा पहले पे है, ठीक है। अगर हम गूगल के अकॉर्डिंग चले तो यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता पहले पे आती है, लेकिन अगर हम इसके अकॉर्डिंग चलें तो श्रीरामपुर पहले पे है और आईआईटी रुड़की दूसरे पे है, कलकत्ता जबकि तीसरे पे है। तो देखिए जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है, अगर उसमें से कोई ऑप्शन है तो आपको वो चूज़ करना है। अगर आपको इन तीनों में से ऑप्शन है तो आप यहाँ पे टिक करिए, ये दोनों ऑप्शन दिए तो आप आईआईटी रुड़की पे टिक करिए, ठीक है। तो <clears throat> ये क्वेश्चन था, ठीक है। अगर नालंदा है तो नालंदा पे टिक करिए। So what is parasite disease? अब देखिए पैरासाइट डिसीज क्या होता है, जिसे हिंदी में कहते हैं परजीवी रोग। Parasitic disease in humans, any illness that is caused by parasite, an organism that lives in और on another organism known as the host. Parasite typically benefits from such relationship often at the expense of the host organism. अब देखिए पैरासाइट डिसीज क्या होते हैं, इनकी परजीवी रोग क्या होते हैं कि जैसे देखिए, जैसे हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम जैसे मनुष्य हैं, तो कोई भी बीमारी जो है, कोई भी इलनेस जो है, वो पैरासाइट का कारण हो सकती है, ठीक है। तो देखिए जब हमारे ऊपर, यानी कि जब एक जीव है, जब उसके ऊपर क्या है कि कोई अन्य जीव आ जाए तो उसे क्या कहते हैं, मेज़बान, यानी कि उसे होस्ट कहते हैं। जैसे देखिए मान लीजिए कि हम हैं, मौसम चेंज हो गया, तो मौसम चेंज होने से क्या है, तो हम, हमें बुखार हो गया है ना। हम जैसे आप मान लीजिए कि जैसे निमोनिया है, ठंडे पानी से निमोनिया हो जाता है, तो किसी को निमोनिया हो जाए तो वो क्या है कि अगर वो बीमार हो गया तो वो क्या है, पैरासाइट जो जीव है वो उसके अंदर आ जाएगा, है ना। जैसे मान लीजिए हमें बुखार है, है ना, तो ऐसे जीव आ जाते हैं जो हमें बीमार कर देते हैं। जब हम मेडिसिन खाते हैं तो हम ठीक हो जाते हैं, है ना, वो चीज़ तो वो टेम्परेरी होता है वो चीज़। सो ये थी पैरासाइट।